दोस्तों, आज के वीडियो में तीन क्वेश्चन ऐसे आपको दूंगा जो आपको टोटल पजल करने वाले हैं, लेकिन वो क्वेश्चन वीडियो के बीच में आएंगे। सबसे पहला क्वेश्चन शुरू करते हैं। वर्तमान में भारत की पंद्रहवें नंबर की राष्ट्रपति कौन हैं? तो who is the fifteenth president of India at present. तो पंद्रहवें नंबर की राष्ट्रपति कौन है? द्रौपदी मुर्मू जी हैं। आपको इनके बारे में कंप्लीट फैक्ट बता देता हूं जो लगातार एग्जाम में पूछे जाते हैं। पहला फैक्ट ये है कि भैया प्रेसिडेंट बनने वाली ये दूसरी महिला है। इनसे पहले कौन बनी थी? प्रतिभा सिंह देवी पाटिल बनी थी। और आपको यह भी बता दूं, यह पहले नंबर की ऐसी प्रेसिडेंट हैं जो आफ्टर इंडिपेंडेंस यानी आज़ादी के बाद में जन्मी हैं। ये सारे फैक्ट इनको याद रखिएगा। और ये कौन से राज्य से बिलोंग करती हैं? ओडिशा राज्य से बिलोंग करती हैं। वर्तमान में भारत के चौदहवें नंबर के उपराष्ट्रपति कौन हैं? तो बताना है आपको फोर्टीन्थ नंबर के वाइस प्रेसिडेंट कौन है इंडिया के, तो वो हैं जगदीप धनखड़ जी। अभी हाल ही में 2022 में बने हैं। और ये आपको बता दूं, इससे पहले क्या थे? गवर्नर थे वेस्ट बंगाल के। ये फैक्ट भी याद रखिएगा। वर्तमान में जो सत्रहवीं लोकसभा चल रही है उसके अध्यक्ष कौन हैं? तो स्पीकर ऑफ सेवनटीन्थ लोकसभा कौन है? तो वो हैं ओम बिरला जी। ये फैक्ट याद रखिएगा। वर्तमान में पचासवें नंबर के मुख्य न्यायाधीश, जिसे आप C G I chief justice of India बोलते हो, तो वो कौन है? डी वाई चंद्रचूड़ जी हैं। और इनसे पहले कौन बने थे? ये दोनों फैक्ट याद रखिएगा। उनचासवें नंबर के थे उदय उमेश ललित जी। नेक्स्ट क्वेश्चन है, वर्तमान में भारत के मुख्य चुनाव आयुक्त यानी चीफ इलेक्शन कमिश्नर कौन है वर्तमान में? तो वो हैं राजीव कुमार जी। कौन से नंबर के हैं? पच्चीसवें नंबर के हैं। और इनके जो अन्य दो और साथी हैं उनका नाम भी याद रख लीजिए। पहले हैं अरुण गोयल जी और दूसरे नंबर के कौन हैं? अनूप पांडे जी। सातवां क्वेश्चन है, वर्तमान में भारत के अटॉर्नी जनरल ऑफ इंडिया कौन है? यानी भारत के महान न्यायवादी हाल ही में कौन है? तो वो चौदहवें नंबर के हैं, कौन हैं? आर वेंकट रमनी जी हैं। और इनसे पहले कौन थे? के के वेणुगोपाल जी। ये दोनों इफेक्ट याद रखिएगा। आठवें नंबर का क्वेश्चन है, वर्तमान में भारत के नियंत्रक और महालेखा परीक्षक यानी C A G, comptroller and auditor general of India कौन है? तो वो हैं चौदहवें नंबर के गिरीश चंद्र मुर्मू जी। और ये जो पोस्ट आती है सी ए जी की, किस आर्टिकल के अंडर आती है? तो वो आर्टिकल होता है आर्टिकल 148। ये फैक्ट ध्यान रखिएगा। क्वेश्चन नंबर नाइन है, वर्तमान में भारत के सी जी ए, जिसको हम बोलते हैं कंट्रोलर जनरल ऑफ अकाउंट्स, तो वो कौन है वर्तमान में? तो वो हैं एस एस दुबे जी। और ये किस आर्टिकल के अंडर आते हैं यह पोस्ट सी जी ए? तो वो आती है आर्टिकल डेढ़ सौ के अंडर।
वर्तमान में भारत के राष्ट्रीय सुरक्षा सलाहकार national security adviser of India कौन है वर्तमान में? तो वो हैं अजीत डोभाल जी। याद रखिएगा अजीत डोभाल जी वर्तमान में नेशनल सिक्योरिटी एडवाइजर हैं। अब जिस क्वेश्चन का आप वेट कर रहे थे वो क्वेश्चन आ चुका है। पहला क्वेश्चन, ऐसे तीन क्वेश्चन आएंगे। Who is the director general of NSG, जिसे आप नेशनल सिक्योरिटी गार्ड बोलते हो, उसके वर्तमान में डायरेक्टर जनरल कौन है? तो आपको नीचे दो नाम दिए गए हैं, इनमें से एक सही है एक गलत है, तो आपको बताना है सही कौन सा है। गणपति जी हैं या पंकज कुमार जी हैं? कमेंट करके ज़रूर बताना दोस्तों। पहला क्वेश्चन है। नेक्स्ट क्वेश्चन है, वर्तमान में भारत के मुख्य आर्थिक सलाहकार यानी chief economic adviser of India कौन है? तो वो हैं V Anant Nageswaran ji. Question number twelve है, वर्तमान में भारत के पंद्रहवें वित्त आयोग के अध्यक्ष कौन हैं? तो फिफ्टींथ नंबर की जो फाइनेंस कमीशन है उसके अध्यक्ष कौन हैं? तो वो हैं एन के सिंह जी, जिनकी आप साइड में फ़ोटो देख पा रहे होंगे। क्वेश्चन नंबर थर्टीन है, वर्तमान में भारतीय रेल बोर्ड के अध्यक्ष कौन हैं? तो वो हैं अनिल कुमार लाहोटी जी। वर्तमान में राष्ट्रीय महिला आयोग नेशनल कमीशन फॉर वुमेन के चेयरपर्सन कौन हैं? तो वो हैं रेखा शर्मा जी। और आपको बता दूं कि एनसीडब्ल्यू की स्थापना कब होती है? तो उन्नीस सौ बानवे में होती है। और जो इसका अध्यक्ष बनता है उसका कार्यकाल कितने साल का होता है? तीन साल का होता है। यूपीएससी जिसे आप बोलते हो यूनियन पब्लिक सर्विस कमीशन, तो इसके हाल में अध्यक्ष कौन हैं? तो वो हैं मनोज सोनी जी। एसएससी जिसे आप बोलते हैं स्टाफ सिलेक्शन कमीशन, इसके हाल में जो चेयरमैन हैं वो कौन है? तो वो है S Kishore ji. Question number seventeen है, सीबीएसई जिसे आप बोलते हो central board of secondary education, तो इसकी हाल ही में चेयरमैन या अध्यक्ष कौन बनी है? तो वो है आईएएस पद से निधि छिब्बर जी। और इसकी स्थापना कब होती है सीबीएसई बोर्ड की? तो वो होती है उन्नीस सौ उनतीस में, नाइनटीन ट्वेंटी नाइन में। क्वेश्चन नंबर एटीन है, एनसीईआरटी, तो इसके न्यू डायरेक्टर कौन बने हैं हाल ही में? एनसीईआरटी की बात करें तो national council of educational research and training, इसकी फुल फॉर्म भी ध्यान रखिएगा दोस्तों, पूछी जा सकती है। और इसकी स्थापना होती है नाइनटीन सिक्सटी वन में। और इसके नए निदेशक कौन हैं? तो वो हैं दिनेश प्रसाद सकलानी जी। क्वेश्चन नंबर नाइनटीन है, वर्तमान में यूजीसी यूनिवर्सिटी ग्रांट्स कमीशन के नए अध्यक्ष कौन बने हैं? तो वो हैं एम जगदीश कुमार। इंपॉर्टेंट क्वेश्चन है दोस्तों, याद रखिएगा। क्वेश्चन नंबर ट्वेंटी है, वर्तमान में इसरो आईएसआरओ के अध्यक्ष कौन बने हैं? इसरो की बात करूं तो स्थापना होती है नाइनटीन सिक्सटी नाइन में, हेडक्वार्टर बेंगलुरु में है। और इसकी फुल फॉर्म की बात करें तो इंडियन स्पेस रिसर्च ऑर्गेनाइजेशन, और इसके अध्यक्ष हैं एस सोमनाथ जी। और कौन से नंबर के हैं? दसवें नंबर के हैं। अब जो सेकंड क्वेश्चन आ रहा है दोस्तों आपके लिए आज का, कमेंट करके बताइएगा कि वर्तमान में भारत के सूचना और प्रसारण मंत्री कौन है? अनुराग सिंह ठाकुर हैं या कुलदीप सिंह है? दोनों में से कोई एक है। आपके लिए क्वेश्चन है, कमेंट करके बताना जरूर।
वर्तमान में डीआरडीओ के अध्यक्ष कौन हैं? डीआरडीओ की बात करूं तो उन्नीस सौ अट्ठावन में इसकी स्थापना होती है। इसकी फुल फॉर्म है defence research and development organisation और इसके चेयरमैन हैं Samir V Kamat ji. Next question है, who is the director of Vikram Sarabhai space centre? तो इसके विक्रम साराभाई स्पेस सेंटर के वर्तमान में निदेशक कौन हैं? तो वो हैं doctor Unnikrishnan Nair ji. Who is the defence minister of India? तो वर्तमान में भारत के रक्षा मंत्री कौन हैं? तो वो हैं राजनाथ सिंह जी। वर्तमान में भारत के गृह मंत्री, होम मिनिस्टर ऑफ इंडिया कौन हैं? अमित शाह जी हैं। और साथ ही साथ आपको बता दूं सहकारिता मंत्री भी अमित शाह जी हैं। क्वेश्चन नंबर 25 है, वर्तमान में भारत के सड़क परिवहन और राजमार्ग मंत्री कौन हैं? जो दोस्तों आप देखते हो आस, आपके आसपास जो एनएच हाईवे निकले हुए हैं उनके मंत्री कौन हैं? तो वो हैं नितिन गडकरी जी। इनका पूरा नाम भी देख लीजिएगा, नितिन जयराम गडकरी जी। क्वेश्चन नंबर 26 है, वर्तमान में भारत के वित्त मंत्री और कॉरपोरेट मामलों के मंत्री कौन हैं? तो फाइनेंस मिनिस्टर कौन है इंडिया की? तो वो है निर्मला सीतारमन जी। वर्तमान में कृषि और किसान कल्याण मंत्री कौन है? Minister of agriculture and farmer welfare, तो वो है Narendra Singh Tomar ji. Question number 28, who is the foreign minister of India? वर्तमान में भारत के विदेश मंत्री कौन हैं? इंपॉर्टेंट क्वेश्चन बन सकता है, तो वो हैं doctor Subrahmanyam Jaishankar ji. Question number 29, वर्तमान में महिला एवं बाल विकास मंत्री कौन हैं? तो वो हैं ईरानी जी, इनका नाम याद रखिएगा। क्वेश्चन नंबर 30, वर्तमान में भारत के वाणिज्य और उद्योग मंत्री कौन हैं? दोस्तों लगातार क्वेश्चन में आते हैं, कौन? पीयूष गोयल जी, तो इनके बारे में याद रखिएगा, कोई भी फैक्ट आपसे पूछा जा सकता है। दोस्तों आज के वीडियो का तीसरा क्वेश्चन आप लोगों के लिए कि वर्तमान में सीबीआई के डायरेक्टर जनरल कौन हैं? सुबोध कुमार जायसवाल जी हैं या सामंत कुमार गोयल हैं? तीसरा क्वेश्चन है, तीनों ही कमेंट करके बताइएगा। वर्तमान में भारत के शिक्षा मंत्री कौन हैं? धर्मेंद्र प्रधान जी हैं और साथ ही साथ में कौशल विकास के मंत्री भी धर्मेंद्र प्रधान जी हैं। वर्तमान में भारत के ग्रामीण विकास मंत्री, rural development minister of India कौन हैं? तो वो हैं गिरिराज सिंह और साथ ही साथ में पंचायती राज मंत्री भी हैं कौन? गिरिराज सिंह। दोस्तों ज़्यादा से ज़्यादा क्वेश्चन कराऊंगा आपको कम से कम टाइम में। नेक्स्ट क्वेश्चन है 33, वर्तमान में भारत के रेल मंत्री कौन हैं? काफ़ी चर्चा में रहे हैं अभी हाल ही में जो एक्सीडेंट हुआ था उसके चलते, तो अश्विनी वैष्णव जी हैं और साथ ही साथ में संचार मंत्री भी हैं कौन? अश्विनी वैष्णव। नेक्स्ट क्वेश्चन है, वर्तमान में भारत के कानून और न्याय मंत्री कौन हैं? अभी हाल ही में चेंज हुए थे, तो फिलहाल कौन है? अर्जुन राम मेघवाल जी हैं भारत के नए कानून मंत्री। क्वेश्चन नंबर 35 है, वर्तमान में भारत के पेट्रोलियम और प्राकृतिक गैस मंत्री कौन हैं? तो वो हैं हरदीप सिंह पुरी जी और साथ ही साथ में आवास और शहरी मामलों के मंत्री भी यही हैं।
आज के दिन का लास्ट क्वेश्चन है दोस्तों, वर्तमान में भारत के दूसरे नंबर के सीडीएस कौन हैं? तो दूसरे नंबर के सीडीएस हैं अनिल चौहान जी। पहले नंबर का कौन था आप सभी जानते हैं, तो वो बताने की जरूरत नहीं है। तो दोस्तों आज के वीडियो में इतना ही। कैसा लगा आप सभी को वीडियो कमेंट करके ज़रूर बताना दोस्तों। और हाँ दोस्तों, चैनल को लाइक करें, शेयर करें, बेशक सब्सक्राइब ना करा करो, लेकिन कंप्लीट वीडियो देखा करो। Thank you.